प्रीलोडेड गानों वाला कीपैड फोन धमाकेदार साउंड के साथ कारवां मोबाइल।
नमस्कार, मैं हूं रुचि आपके साथ। पता है, कुछ गाने ख्यालों पर बनते हैं तो कुछ गाने बेख्याली पर, और इन्हीं में से एक प्लैटिनम सॉन्ग मैं आपके लिए रोज लेकर के आती हूँ। आज 11th of December है और आज का platinum song of the day मैंने खास दिलीप साहब की फिल्म मधुमती से चुना है, क्योंकि आज दिलीप साहब का जन्मदिन है। सॉन्ग है मुकेश जी की आवाज़, सलिल चौधरी जी की कॉम्पोजिशन और शैलेंद्र जी के लिरिक्स के साथ बना हुआ suhana safar aur ye mausam हसी। इस गाने का म्यूजिक लिरिक्स से भी पहले कंपोज हो चुका था और ये गाना इतना पॉपुलर है कि आज भी डांडिया फंक्शंस पर प्ले किया जाता है। इस गाने के कई किस्से हैं जो मैं आपको आज बताने वाली हूँ, लेकिन फिलहाल शुरू करते हैं आज का platinum song of the day.
Suhana safar aur ye mausam हसी, suhana safar aur ye mausam हसी, हमें डर है हम खो न जाएं कहीं, suhana safar aur ye mausam हसी।
Music director Salil Chowdhury ji को इस फिल्म के म्यूजिक के लिए उनका पहला फिल्म फेयर अवार्ड मिला था। और जानते हैं, सुहाना सफर गाना जो है वो सुधीन दास गुप्ता जी के सॉन्ग ए छाया घेरा से इंस्पायर था। इनफैक्ट सलिल दा ने जब ओरिजिनल गाने को सुना था तब उन्होंने डायरेक्टली सुधीन दास गुप्ता जी से पूछ लिया था कि क्या वो इस गाने को अडेप्ट कर सकते हैं अपनी फिल्म में। फिर क्या होना था, सुधीन जी ने बगैर किसी सवाल के हाँ कह दिया और सलिल दा ने मेलोडी सेम रखी, टेम्पो में थोड़े चेंजेस किए और रिजल्ट क्या निकला वो तो आप सुन ही रहे हैं।
ये कौन हंसता है फूलों में छुप कर, बाहर बेचैन है किसकी धुन पर। ये कौन हंसता है फूलों में छुप कर, बाहर बेचैन है किसकी धुन पर। कहीं गुनगुन कहीं रुन झुन के जैसे नाचे ज़मीं, suhana safar aur ye mausam हसी, हमें डर है हम खो न जाएं कहीं, suhana safar aur ye mausam हसी।
मधुमती फिल्म का साउंड ट्रैक 1958 का best selling Bollywood sound track था। और पता है, सुहाना सफर सॉन्ग के लिए सलिल दा ने पहले हेमंत कुमार जी को दिलीप साहब की प्लेबैक वॉइस रखना चाहा था, लेकिन फिर शैलेंद्र जी ने सलिल दा को कन्विंस किया कि मुकेश जी की वॉइस दिलीप साहब को वैसे ही सूट करती है जैसे राज कपूर साहब को करती थी। एंड the moment Salil दा ने सुहाना सफर सॉन्ग को मुकेश जी की आवाज़ में रिकॉर्ड किया, वो समझ गए कि ये आवाज़ ही मधुमती फिल्म के इस गाने की फीलिंग्स को जस्टिफाई कर सकती है।
ये गोरी नदियों का चलना उछल कर, के जैसे अल्हड़ चले पीछे मिलकर। ये गोरी नदियों का चलना उछल कर, के जैसे अल्हड़ चले पीछे मिलकर।
प्यारे प्यारे ये नजारे निखार है हर कहीं, suhana safar aur ye mausam हसी, suhana safar aur ye mausam हसी, हमें डर है हम खो न जाएं कहीं, suhana safar aur ye mausam हसी।
तो ये था आज का platinum song of the day. मैं हूँ रुचि आपके साथ। Interestingly veteran music director Abhijit ji ने एक बार ये किस्सा सुनाया था कि बंगाली और हिंदी फिल्मों के सिंगर, म्यूजिक डायरेक्टर और फिल्म प्रोड्यूसर श्यामल मित्रा जी ने जब इस गाने को उसके कमर्शियल रिलीज के पहले सुना था, तब उन्हें इस गाने के तीसरे अंतरे के पहले मुकेश जी का ओ हो हो का जो इकोइंग इफेक्ट है वो इतना पसंद आ गया था कि जब वो कैलकाटा लौटे तब इस नोट से इंस्पिरेशन लेकर उन्होंने एक बंगाली सॉन्ग कंपोज किया था और गाया भी था। चलिए फिलहाल सुनते हैं दिलीप साहब की ही फिल्म नया दौर से हिट गाना।
ओ उड़े जब जब जुल्फे तेरी, उड़े जब जब जुल्फे तेरी, ओ उड़े जब जब जुल्फे तेरी, उड़े जब जब जुल्फे तेरी, कंवारियों का दिल मचले, कंवारियों का दिल मचले जिंद मेरी।
हो जब ऐसे चिकने चेहरे, हो जब ऐसे चिकने चेहरे, तो कैसे न नजर फिसले, तो कैसे न नजर फिसले जिंद मेरी ये।
ओ रुत प्यार करन की आई, रुत प्यार करन की आई, ओ रुत प्यार करन की आई, हो रुत प्यार करन की आई, के बेरियों के बेर पक गए, के बेरियों के बेर पक गए जिंद मेरी।
कभी डाल इधर भी फेरा, ओ कभी डाल इधर भी फेरा, के तक तक नैन थक गए, के तक तक नैन थक गए जिंद मेरी ये।
ओ उस गांव पे स्वर्ग भी सदके, हो उस गांव पे स्वर्ग भी सदके, हो उस गांव पे स्वर्ग भी सदके, हो उस गांव पे स्वर्ग भी सदके, कि जहां मेरा यार बसता, कि जहां मेरा यार बसता जिंद मेरी ये।
पानी लेने के बहाने आजा, ओ पानी लेने के बहाने आजा, के तेरा मेरा एक रास्ता, के तेरा मेरा एक रास्ता जिंद मेरी ये। ओ तुझे चांद के बहाने देखूं, ओ तुझे चांद के बहाने देखूं, ओ तुझे चांद के बहाने देखूं, ओ तुझे चांद के बहाने देखूं। तू छत पर आजा गोरिए, तू छत पर आजा गोरिए जिंद मेरी ये।
अभी छेड़ेंगे गली के सब लड़के, हो अभी छेड़ेंगे गली के सब लड़के, के चांद बेरी छिप जाने दे, के चांद बेरी छिप जाने दे जिंद मेरी ये।
ओ तेरी चाल है नागन जैसी, ओ तेरी चाल है नागन जैसी, ओ तेरी चाल है नागन जैसी, ओ तेरी चाल है नागन जैसी। रिजोगी तुझे ले जाएंगे, रिजोगी तुझे ले जाएंगे जिंद मेरी ये।
जाए कहीं भी मगर हम सजना, हो जाए कहीं भी मगर हम सजना, ये दिल तुझे दे जाएंगे, ये दिल तुझे दे जाएंगे जिंद मेरी ये।
आज का platinum song of the day, जिसे मैं यानी कि रुचि और आप कर रहे हैं सेलिब्रेट, वो है मधुमती फिल्म का गाना suhana safar.
जानते हैं, दिलीप साहब ने मधुमती फिल्म सिर्फ इसलिए साइन की थी क्योंकि दिलीप साहब डायरेक्टर बिमल रॉय के साथ फिर से काम करना चाहते थे। इसके पहले उन्होंने देवदास फिल्म में साथ में काम किया था और जो बॉन्डिंग, रिस्पेक्ट और एक्सपीरियंस दिलीप साहब को बिमल दा से मिली थी, उसी के चलते तब से दोनों काफ़ी अच्छे दोस्त बन गए थे और दोनों का लंबा एसोसिएशन शुरू हो गया था। दोनों में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग और ट्रस्ट था, जो कि देवदास फिल्म के भी पहले से था। और एक और बात जो दिलीप साहब को मधुमती फिल्म की अच्छी लगी थी वो थी the construction of the narrative and the layers of unpredictability in it. चलिए फिलहाल बढ़ते हैं अगले गाने की ओर, क्योंकि आज का platinum song of the day Dilip साहब का गाना है, तो सुनाते हैं आपको उन्हीं का एक और गाना।
Tere husn ki kya tarif karu, कुछ कहते हुए भी डरता हूँ, कहीं भूल से तू न समझ बैठे कि मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ। Tere husn ki kya tarif karu, tere husn की क्या तारीफ करूं, कुछ कहते हुए भी डरता हूँ, कहीं भूल से तू न समझ बैठे कि मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ।
मेरे दिल में कसक सी होती है, मेरे दिल में कसक सी होती है, तेरी राह से जब मैं गुजरती हूँ, इस बात से ये न समझ लेना कि मैं तुझसे मोहब्बत करती हूँ।
तेरी बात में गीतों की सरगम, तेरी चाल में पायल की छम छम। तेरी बात में गीतों की सरगम, तेरी चाल में पायल की छम छम। कोई देख ले तुझको एक नजर, कोई देख ले तुझको एक नजर, मर जाए तेरी आंखों की कसम। मैं भी हूँ अजब एक दीवाना, मरता हूँ न आहें भरता हूँ। कहीं भूल से तू न समझ बैठे कि मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ।
मेरे सामने जब तू आता है, जी धक से मेरा हो जाता है। मेरे सामने जब तू आता है, जी धक से मेरा हो जाता है। लेती है तमन्ना अंगड़ाई, लेती है तमन्ना अंगड़ाई, दिल जाने कहाँ खो जाता है। महसूस ये होता है मुझको जैसे मैं तेरा दम भरती हूँ। इस बात से ये न समझ लेना कि मैं तुझसे मोहब्बत करती हूँ।
Tere husn ki kya tarif karu, कुछ कहते हुए भी डरता हूँ। कहीं भूल से तू न समझ बैठे कि मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ।
आज का platinum song of the day एक ऐसा गाना है जो कि आज तक भी उतना ही हिट है जितना तब हुआ था जब ये रिलीज हुआ था। गाना है suhana safar aur ye mausam हसी। ये गाना एक बार फिर से सुनना तो बनता ही है, तो इससे पहले कि मैं आपको ये गाना फिर से सुनाऊं, आप इस वीडियो को शेयर कीजिए, सारेगामा म्यूजिक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और चलिए मैं यानी कि रुचि और आप मिल करके सुनते हैं ये गाना फिर से मेरे सारेगामा कारवां पर।
Suhana safar aur ye mausam हसी, suhana safar aur ye mausam हसी, हमें डर है हम खो न जाएं कहीं। Suhana safar aur ye mausam हसी। ये कौन हंसता है फूलों में छुप कर, बाहर बेचैन है किसकी धुन पर। ये कौन हंसता है फूलों में छुप कर, बाहर बेचैन है किसकी धुन पर। कहीं गुनगुन कहीं रुन झुन के जैसे नाचे ज़मीं। Suhana safar aur ye mausam हसी, हमें डर है हम खो न जाएं कहीं। Suhana safar aur ye mausam हसी। ये गोरी नदियों का चलना उछल कर, के जैसे अल्हड़ चले पीछे मिलकर। ये गोरी नदियों का चलना उछल कर, के जैसे अल्हड़ चले पीछे मिलकर। प्यारे प्यारे ये नजारे निखार है हर कहीं। Suhana safar aur ye mausam हसी, suhana safar aur ye mausam हसी, हमें डर है हम खो न जाएं कहीं। Suhana safar aur ye mausam हसी। ओहो हो ओहो हो ओहो। वो आसमां झुक रहा है ज़मीं पर, वो आसमां झुक रहा है ज़मीं पर, ये मिलन हमने देखा यहीं पर। वो आसमां झुक रहा है ज़मीं पर, ये मिलन हमने देखा यहीं पर। मेरी दुनिया मेरे सपने मिलेंगे शायद यहीं।
Suhana safar aur ye mausam हसीं, suhana safar aur ye mausam हसीं, हमें डर है हम खो न जाए कहीं। Suhana safar aur ye mausam हसीं, suhana safar aur ye mausam हसीं।